Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 2.1 से question number 2 करेंगे। Write the three whole numbers occurring just before 10001। 10,001 लिखा हुआ है ये, इससे जस्ट पहले के तीन नंबर्स आपको बताने क्या होंगे। अब जस्ट पहले के बताने हैं ना, तो एक एग्जांपल देखिए आसान। मान लीजिए आपसे कहे कि 17 से जस्ट पहले के तीन नंबर आपको बताने हैं, तो आप क्या बताओगे? 17 से पहले होता है 16, उससे पहले होता है 15, उससे पहले होता है 14। अब ये तो बिल्कुल आसान थे, काउंटिंग के थे तो बता दिए, लेकिन अगर मुश्किल होंगे तो क्या लॉजिक है? लॉजिक बहुत सिंपल सा है, एक कम करते हुए चले जाएं। 17 में से एक माइनस किया 16 आ गया, इसमें से एक माइनस किया 15 आ गया, इसमें से एक माइनस किया 14 आ गया, तो 17 से पहले के तीन नंबर आपके आ गए हैं। यहां भी आपको यही करना है, इस 10,001 में से आपको 1 माइनस करना है तो इससे पहले का आ जाएगा, उसमें से 1 माइनस करेंगे और उससे पहले का आ जाएगा, उसमें से 1 माइनस करेंगे उससे पहले का आ जाएगा। ऐसे आपके तीन नंबर पता चल जाएंगे। तो चलिए माइनस करना शुरू करते हैं। नंबर है 1 0 0 0 और ये 1, इसमें से माइनस करना है 1, तो 1 में से 1 गया 0, 0 का 0, 0 का 0, 0 का 0 और ये 1 का 1। तो ये तो इससे जस्ट पहला नंबर है, तो आंसर हम यहाँ पे लिख रहे हैं। तो एक नंबर तो आया 1 और ये 4 बार 0, ये 10,000। अब इससे पहले क्या होगा, तो हम इसमें से अब माइनस करके 1 पता चलेगा, इसमें से 1 माइनस करेंगे तो इससे पहला वाला पता चल जाएगा। अब इसमें से माइनस कर रहे हैं तो यहाँ पे तो 0 आए, 0 में से तो 1 माइनस नहीं हो सकता, तो ये 0 यहाँ जाएगा कैरी लेने, इस पे भी नहीं है, ये यहाँ जाएगा इस पे भी नहीं है, ये यहाँ जाएगा इसके पास भी नहीं है, ये यहाँ पे जाएगा, तो ये 1 इसको कैरी दे देगा, इसे 10 बना देगा। अब ये 10 बन गया है, ये इसको दे देगा तो ये 10 बन जाएगा और ये खुद 9 रह जाएगा। ये 10 इसको दे देगा तो ये 10 बन जाएगा, ये खुद 9 रह जाएगा। ये 10 इसको 1 दे देगा तो ये 10 बन जाएगा और ये खुद 9 रह जाएगा। और 1 ने इसको दिया था ना, तो यहाँ 1 की जगह पे 0 बच जाएगा। तो ये होती है बोरोइंग, इसे आप बहुत ध्यान से लिया करें। अब लास्ट का नंबर हो गया है 10, 10 में से 1 गया तो आया 9।
यहाँ पे नाइन है, नाइन में से कुछ नहीं जा रहा तो नाइन, यहाँ नाइन है, कुछ नहीं जा रहा तो नाइन, यहाँ नाइन है, कुछ नहीं जा रहा तो नाइन, यहाँ पे ज़ीरो बचा, ज़ीरो से ज़ीरो कुछ भी नहीं, तो नाइन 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 नाइन। तो इससे जो पीछे का नंबर है वो है nine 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 nine, nine thousand nine hundred ninety nine. अब हमें निकालने हैं तीन, तो एक और माइनस कर लेते हैं इसमें से, तो इसमें से वन माइनस कर लेते हैं, हमें तीसरा भी पता चल जाएगा। नाइन में से वन गया तो एट आ गया, नाइन में से कुछ नहीं जा रहा नाइन, नाइन में से कुछ नहीं जा रहा नाइन, नाइन में से कुछ नहीं जा रहा नाइन, ये नंबर आ गया है nine thousand nine hundred ninety eight. तो इस तरह से ये जो टेन थाउजेंड वन लिखा हुआ है, इससे पीछे के जो तीन नंबर्स हैं जस्ट पीछे के, वो टेन थाउजेंड है, नाइन थाउजेंड नाइन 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 है और नाइन थाउजेंड नाइन नाइन एट है। यही आपके आंसर्स हैं। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।